दोस्तों आज हम इंस्टा ट्रेड पे Nifty और BANKNIFTY का दिसंबर एक्सपायरी का एनालिसिस करने वाले हैं कि Nifty और BANKNIFTY की दिसंबर की एक्सपायरी किस लेवल पे होती हुई नजर आएंगी। जैसे कि अगर हम बात करें कि हमने सत्ताईस दिसंबर में जो वीडियो बनाया हुआ था, जो एनालिसिस किया था, उसके आधार पर यह बताया था कि जो Nifty है इसका जो इंपॉर्टेंट लेवल है अठारह हज़ार दो सौ का, ये इतनी आसानी से पार नहीं कर पाएगा। उसी के आधार पर हमने BANKNIFTY में भी बताया था कि BANKNIFTY का जो फोर्टी थ्री थाउजेंड का जो लेवल है ये ईजिली पार नहीं होगा। उसी प्रकार से आज देखा गया कि Nifty ने two hundred eighteen thousand two hundred के आसपास गया, वहीं से स्लिप हुआ। BANKNIFTY भी जो था ये फोर्टी थ्री थाउजेंड तक के पहुंचा, लेकिन उस लेवल को होल्ड नहीं कर पाया, वहां से नीचे स्लिप हो गया और एक रेंज में Nifty BANKNIFTY आज काम करते हुए नजर आए हैं। Nifty ने जहां अठारह हज़ार दो सौ के लेवल के पार नहीं निकल पाया, वहीं पे BANKNIFTY जो था ये फोर्टी थ्री का लेवल होल्ड नहीं कर पाया और वहीं से ये औंधे मुँह लुढ़क गया। इसी प्रकार से Nifty और BANKNIFTY में हमको आज कामकाज होता हुआ नजर आया। इसी के आधार पर हम देखते हैं कि Nifty और BANKNIFTY में एक्सपायरी कहां पे होते हुए नजर आएंगी, Nifty और BANKNIFTY किस पॉइंट पे एक्सपायर होंगे, तो इसकी जानकारी हम आज के इस वीडियो में देखेंगे। तो हम आते हैं यहाँ पे एंजल वन के एप्लीकेशन पे आ चुके हैं। एंजल वन के एप्लीकेशन पे आने के बाद हमें आना होता है डिस्कवर ऑप्शन पे। इस डिस्कवर ऑप्शन पे हम यहाँ पे क्लिक करते हैं। डिस्कवर ऑप्शन पे हम सिंपली क्लिक करते हैं तो हमें आना होता है इंस्टा ट्रेड पे, क्योंकि हम जो भी एनालिसिस करते हैं ये इंस्टा ट्रेड के ट्रेड now पे करते हैं। तो यहाँ पे हम ट्रेड now button पे क्लिक कर देते हैं। जैसे हम ट्रेड now button पे क्लिक करते हैं तो हमारे सामने सबसे पहले जो चार्ट लगता है Nifty का चार्ट लगता है। Nifty का चार्ट आपको देखने को मिलेगा कि एकदम मिला जुला इसने कारोबार किया है। आज के दिन का अगर हम Nifty का कारोबार देखते हैं तो Nifty ने कुछ इस प्रकार से काम किया था। Nifty का जो लेवल निकल के आया था इसमें देख सकते हैं कि Nifty जो ओपन हुआ इस पॉइंट के ऊपर ये इसने ओपनिंग दिया आज अठारह हज़ार अस्सी के आसपास ये ओपन हुआ और ओपन होते हुए इसने जो हाई लगाया था ये अठारह हज़ार एक सौ अस्सी के आसपास का इसने हाई लगाया। अठारह हज़ार एक सौ अस्सी के पॉइंट पे भी ये नहीं पहुंच पाया और वहीं से स्लिप हो गया। यानी कि जो लेवल हमने प्रेडिक्ट किया था अठारह हज़ार दो सौ का, वो एक इंपॉर्टेंट लेवल था। उस लेवल पर जैसे ही Nifty गया वहाँ से ही इसमें एक गिरावट देखने को मिली और Nifty ने यहाँ से एक डाउनफॉल दिखाया। तो इस लेवल पे अगर विशेष ध्यान दिया होता, यहाँ से अगर पुट की पोजीशन बनाते तो यहाँ पे एक शानदार सा एक रिटर्न इस पॉइंट पे लिया जा सकता था। इसके साथ ही हम यहाँ पे बात करते हैं कि जो मिला जुला कारोबार हुआ इसके आधार पर ही हम BANKNIFTY को भी देख लेते हैं। तो BANKNIFTY का हम यहाँ पे चार्ट देखने के लिए सिंपली हम BANKNIFTY को यहाँ पे क्लिक कर लेते हैं। BANKNIFTY को क्लिक करते हैं तो BANKNIFTY का भी हम यहाँ पे चार्ट का एनालिसिस कर लेंगे। BANKNIFTY का भी हम कारोबार देख लेते हैं कि किस प्रकार से BANKNIFTY ने कामकाज किया आज। तो BANKNIFTY का आज ये जो ऑप्शन ओपन होता है, BANKNIFTY का इंडेक्स जो आज ओपन हुआ, इसने जो डिप मारी थी ये वो बयालीस हज़ार सात सौ के नीचे तक के BANKNIFTY स्लिप हुआ था और ये ओपन हुआ था। अगर इसका ओपन का प्राइस देखते हैं हम तो समथिंग ये ओपन हुआ था बयालीस हज़ार आठ सौ के आसपास ये ओपन हुआ और इसने जो हाई लगाया है ये देख सकते हैं आप कि इसने फोर्टी थ्री थाउजेंड थर्टी के आसपास का इसने हाई लगाया है। वहाँ से इसने हाई पॉइंट को सस्टेन नहीं कर पाया और वहीं से यह स्लिप हुआ और स्लिप होते से ही ये अपनी जो कामकाज कर रहा है ये अभी बयालीस हज़ार नौ सौ के प्राइस पे काम करता हुआ नजर आ रहा है। तो इस प्रकार से आज BANKNIFTY ने कारोबार किया, यानी कि जो हमने एनालिसिस किया था, जो हमने प्रोडक्शन किया, उसी के आधार पर आज मार्केट ने रिएक्ट करता हुआ दिखाई दिया। अब हम बात करते हैं कि निफ्टी और BANKNIFTY में जो Monthly एक्सपायरी है ये कहाँ पे होती हुई नजर आएंगी। तो निफ्टी की Monthly एक्सपायरी को चेक करने के लिए हम यहाँ सबसे पहले तो इंस्टा ट्रेड पे हम निफ्टी को ऐड कर लेते हैं, यहाँ पे क्लिक करते हैं। इसके बाद आपको बाय पुट ऑप्शन के नीचे में एक ऑप्शन चेन का एक टैब देखने को मिल रहा है, इसके ऊपर हम क्लिक कर देते हैं सिंपली। तो जैसे हम क्लिक करते हैं तो इंस्टा ट्रेड पे निफ्टी का ऑप्शन चेन का चार्ट यहाँ ओपन हो जाता है। निफ्टी का ऑप्शन चेन का चार्ट ओपन होता है तो हमारे सामने जो इसकी पिक्चर है काफ़ी स्पष्ट होते हुए नजर आती है। जैसे कि हमने पिछले चार्ट में बताया था सत्ताईस दिसंबर के के दिन हमने जो एनालिसिस किया था उसके आधार पर बताया था कि जो अट्ठारह हज़ार दो सौ का जो स्ट्राइक प्राइस है ये एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस बना हुआ है। जब भी निफ्टी यहाँ पे आएगा तो हम यहाँ से एक पुट की पोजीशन में जा सकते हैं और इसका भी एनालिसिस करके हमने बताया था। तो सेम उसी प्रकार से हुआ जो अठारह हज़ार दो सौ का पुट की हमने बात कही थी यहाँ पे कि ये सेवेंटी रुपीज़ के आसपास मिल सकता है और इसने जो आज लो लगाया था सिक्सटीन पॉइंट टू का लो लगाया और वहाँ से हमने कहा था कि हंड्रेड रुपीज़ का हमको इसके अंदर एक प्राइस देखने को मिल सकता है और इसने आज जो हाई लगाया है ये वन हंड्रेड नाइन रुपीज़ का इसे हाई लगाया है। तो इस प्रकार से हम एनालिसिस कर सकते हैं, विश्लेषण कर सकते हैं कि ऑप्शन में हमको किस प्रकार से प्ले करना चाहिए, कौन से पॉइंट हमको नोटिस करना चाहिए। तो इस प्रकार से एक एनालिसिस आप कर सकते हो, वही हम आपको यहाँ पे सिखा रहे हैं। तो किस प्रकार से आप यहाँ पे एनालिसिस करके आप सही तरह से पोजीशन आप यहाँ से ले सकते हैं। तो जैसा हमने एनालिसिस किया उसके आधार पर आप देखने को यही मिलता है कि जो निफ्टी की जो एक्सपायरी होती हुई नजर आती है, सबसे इंपॉर्टेंट लेवल तो इसका बनता है अठारह हज़ार दो सौ का, जहाँ पे आपको अभी कर्सर दिखाई दे रहा है अठारह हज़ार दो सौ का, ये एक इंपॉर्टेंट लेवल है। निफ्टी में अगर कल के दिन अठारह हज़ार दो सौ का जो प्राइस है ये होल्ड निकल जाता है, होल्ड हो जाता है, तो हमको निफ्टी में सौ पॉइंट की इंस्टेंट हमको तेजी बनते हुए नजर आएंगी। निफ्टी जो अठारह हज़ार तीन सौ का प्राइस हमको देखने को मिल सकता है। लेकिन अगर अठारह हज़ार दो सौ के निफ्टी अभी जो अठारह हज़ार एक सौ चालीस रुपये के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है और यहाँ से अगर अठारह हज़ार दो सौ के प्राइस पे आता है तो निफ्टी में एक बार से और करेक्शन हमको देखने को मिल सकता है और निफ्टी यहाँ से हमको एक सौ पॉइंट की डिप ये दिखा सकता है। तो इस प्रकार से निफ्टी में जो इंपॉर्टेंट लेवल बनते हुए नजर आ रहे हैं, तो निफ्टी का जो एक बड़ा सपोर्ट यहाँ बनते हुए नजर आता है सबसे करीब का, ये तो अठारह हज़ार एक सौ का सपोर्ट बनता है। अगर निफ्टी एक हज़ार अठारह हज़ार एक सौ का सपोर्ट को ब्रेक करता है तो अठारह हज़ार का जो लेवल हमने कल नोटिस किया था ये एक इंपॉर्टेंट लेवल हो जाता है कि निफ्टी अठारह हज़ार के लेवल तक के आ सकता है। निफ्टी हज़ार अठारह हज़ार के लेवल पे आने के बाद यह यहाँ से हमको एक बाउंस बैक भी देखने को मिल सकता है और वापस जो निफ्टी अठारह हज़ार दो सौ के प्राइस तक के जा सकता है। अगर इनकेस में ऐसा होता है कि निफ्टी हज़ार अठारह हज़ार दो सौ के लेवल को ब्रेक कर देता है और ब्रेक करने के बाद निफ्टी अठारह हज़ार दो सौ को होल्ड करता है तो निफ्टी में जो अगला लेवल बनता है अठारह हज़ार तीन सौ का बनता है। तो निफ्टी अठारह हज़ार तीन सौ पे एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस बनाता हुआ कल नजर आएगा। तो Nifty में अठारह हज़ार दो सौ से लेकर अठारह हज़ार तीन सौ का लेवल एक रेजिस्टेंस के तौर पे देखा जा सकता है। और डाउन साइड की अगर बात करते हैं तो Nifty में अठारह हज़ार एक सौ से लेकर अठारह हज़ार का लेवल एक सपोर्ट के रूप में देखा जा सकता है। तो Nifty की अगर हम मोटा मोटी रेंज की बात करते हैं एक्सपायरी की, तो Nifty में अठारह हज़ार से लेकर अठारह हज़ार तीन सौ की एक बड़ी रेंज निकलती है। इस बीच में Nifty का कॉन्ट्रैक्ट हमको एक्सपायर होता हुआ नजर आ सकता है। इसी के आधार पर हम Banknifty का भी एनालिसिस कर लेते हैं कि Banknifty की जो Monthly एक्सपायरी है ये किस पॉइंट पे होती हुई नजर आती है। Banknifty की एक्सपायरी देखने के लिए हमको Banknifty की ऑप्शन चेन का एनालिसिस करना होगा। इसके लिए हमको ये Nifty के साइड में Banknifty का टैब बना है, इसके ऊपर क्लिक करना होगा। तो ये टैब आपको इंस्टा ट्रेड पर देखने को मिलते हैं। तो इंस्टा ट्रेड को आपको यूज़ करना चाहिए। अगर आपके पास एंजल वन का एप्लीकेशन नहीं है तो एंजल वन के अकाउंट ओपनिंग की लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में लगाई हुई है। आप एंजल वन के साथ अपना फ्री में डीमैट अकाउंट ओपन कीजिए और इंस्टा ट्रेड की बेहतर सर्विसेज का आनंद लीजिए। तो यहाँ पर हम Banknifty का चार्ट लगा चुके हैं। तो Banknifty ने आज का जो का कामकाज किया है इसके बारे में हमने पहले ही एनालिसिस कर चुके हैं। अब हम यहाँ पे बाय पुट के बाजू में ऑप्शन चेन आपको देखने को मिलती है, तो ऑप्शन चेन के ऊपर हम क्लिक कर देते हैं। ऑप्शन चेन के ऊपर क्लिक करने के बाद हमारे सामने Banknifty की ऑप्शन चेन लग जाती है। यहाँ पे हमने Banknifty की ऑप्शन चेन का एनालिसिस करके कल के दिन में हमने प्रेडिक्ट किया था और बताया था कि Banknifty का जो फोर्टी थ्री थाउजेंड का लेवल है काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल है। ये लेवल इतनी आसानी से ब्रेक नहीं होगा। अगर Banknifty का इंडेक्स यहाँ पे आता हुआ नजर आता है तो हमको फोर्टी थ्री थाउजेंड के पुट में हमको पोजिशन बना सकते हैं और यहाँ से हम इसमें प्ले कर सकते हैं। ठीक उसी प्रकार से हुआ, Banknifty का इंडेक्स फोर्टी थ्री थाउजेंड पे आया और वहीं से स्लिप हुआ और इसने जो forty two thousand eight hundred तक तक के यहाँ तक के स्लिप हो गया। तो इस प्रकार से इसने दो सौ पॉइंट का यहाँ पे करेक्शन दिखाया है। अब बात आती है कि एक्सपायरी जो है Banknifty की किस पॉइंट पर होते हुए नजर आएंगी, इसकी रेंज क्या बन सकती है। तो इसकी रेंज देखने के लिए हम सबसे पहले देखते हैं कि Banknifty में जो हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट आज बनता हुआ नजर आ रहा है ये फोर्टी थ्री थाउजेंड के स्ट्राइक प्राइस पे बनता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ पे जो हाईएस्ट कॉल राइटिंग हो रही है ये पचपन लाख की बनती हुई नजर आ रही है। इसी प्रकार से अगर हम इसमें ऊपर के लेवल देखते हैं कि Banknifty में अगला रेजिस्टेंस क्या बनते हुए नजर आता है, तो अगले रेजिस्टेंस की बात करते हैं यहाँ पे, तो ये forty three thousand five hundred का एक बड़ा रेजिस्टेंस बनते हुए हुए यहाँ पे नजर आ रहा है। लेकिन सबसे बड़ा लेवल तो यहाँ पे फोर्टी थ्री थाउजेंड का होगा। अगर bank Nifty forty three thousand के लेवल को कल के दिन ब्रेक करके होल्ड कर लेता है तो होल्ड करने के बाद इसमें जो तेजी बनते हुए नजर आएंगी ये Banknifty में पाँच सौ पॉइंट की हमको तेजी बनते हुए नजर आ सकती है। लेकिन अगर bank Nifty forty three thousand का लेवल को हिट नहीं करता है और यहीं से अगर पचास सौ पॉइंट ऊपर जाने के बाद अगर स्लिप होता है तो Banknifty जो सपोर्ट लेते हुए नजर आएगा, इसमें सपोर्ट का जो लेवल बनता है ये forty two thousand eight hundred का सपोर्ट बनते हुए नजर आता है। यहीं से Banknifty ने एक गिरावट दर्ज की थी और यहीं से Banknifty ने सपोर्ट लेके वापस अपसाइड गया था। लेकिन अगर हम Banknifty में एक बड़ी रेंज की बात करते हैं तो Banknifty यहाँ से forty two thousand five hundred का एक लेवल है, इसका एक काफ़ी बड़ा लेवल बन जाता है। Banknifty यहाँ से सपोर्ट लेके ऊपर जा सकता है। यानी कि Banknifty की जो एक्सपायरी की अगर हम छोटी रेंज की बात करते हैं तो Banknifty में जो छोटी रेंज की जो एक्सपायरी बनते हुए नजर आती है ये बयालीस हज़ार आठ सौ से लेके तिरतालीस हज़ार का एक लेवल है ये बनते हुए नजर आता है। और बड़ी रेंज की बात करते हैं तो बयालीस हज़ार पाँच सौ यानी forty two thousand five hundred से लेके Forty three thousand five hundred की एक रेंज है, यह रेंज के बीच में कहीं ना कहीं पे इसकी एक कॉन्ट्रैक्ट एक्सपायर होता हुआ नजर आ सकता है। तो जो इंपॉर्टेंट लेवल BANKNIFTY के देखने में आते हैं वो इंपॉर्टेंट लेवल ये है कि BANKNIFTY में हमको फोर्टी थ्री थाउजेंड के लेवल को हमको ध्यान रखना चाहिए। अगर फोर्टी थ्री थाउजेंड का लेवल BANKNIFTY होल्ड करता है तो हमको इसके अंदर दो सौ से तीन सौ पॉइंट की हमको तेज़ी देखने को मिल सकती है। अगर ये लेवल होल्ड नहीं करता है तो नीचे साइड में हमको दो सौ से लेकर तीन सौ पॉइंट की हमको इसके अंदर गिरावट देखने को मिल सकती है। तो इस प्रकार से हम Nifty और BANKNIFTY में कॉल एंड ऑप्शन या पुट ऑप्शन के साथ प्ले कर सकते हैं। आपने देखा कि कितनी आसानी से हम इंस्टा ट्रेड के माध्यम से हम Nifty और BANKNIFTY का एनालिसिस करके हम इसके लेवल्स निकाल सकते हैं, लेवल का एनालिसिस कर सकते हैं। और अगर हमको ऐसा लगता है कि कोई ऑप्शन हमको यहाँ से बढ़ते हुए दिखाई देता है तो हम कॉल ऑप्शन के साथ जा सकते हैं, और गिरते हुए अगर मार्केट हमको देखने को मिलता है तो हम पुट ऑप्शन के साथ जा सकते हैं। अगर मार्केट में ऐसा लगता है कि हमको बाइंग साइड में जाना चाहिए तो हम यहाँ पे Nifty का जो कॉल ऑप्शन है, अगर हम देखें यहाँ पे कि BANKNIFTY का बैलेंस है पाँच सौ के कॉल के साथ अगर हम जाना चाहते हैं, हमको लगता है कि BANKNIFTY हमको बढ़ते हुए यहाँ से बढ़ते हुए दिखाई दे सकता है, तो यहाँ से सिंपली बाय बटन पे प्रेस करना होगा। बाय बटन पे प्रेस करने के बाद इसमें एक लॉट में पच्चीस क्वांटिटी आती है, तो यहाँ पे सिंपली वन टाइप करना होगा और इसका जो प्राइस है आपको प्राइस यहाँ पे मिल जाएगा। आप चाहे तो इसको प्राइस को आप चेंज भी कर सकते हो, आप चाहो तो इसको थ्री हंड्रेड पे अगर परचेज करना चाहते हो तो थ्री हंड्रेड यहाँ पे सीधे मेंशन करेंगे, बाय बटन पे क्लिक करेंगे, इजीली आपका यहाँ पे ऑर्डर लग जाएगा। ऑर्डर लगने के बाद आपकी जो पोजीशन का आपका जो प्रॉफिट एंड लॉस है वो आपको यहाँ पे सेम विंडो पे देखने को मिलेगा। साथ ही आपको यहाँ पे चार्ट देखने को मिलेगा, तो आप फ्रेंड आप सेम विंडो पे चार्ट का एनालिसिस भी कर सकते हैं और आपका प्रॉफिट एंड लॉस भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो इस प्रकार से इतनी आसानी से आप इंस्टा ट्रेड का यूज़ कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों वीडियो जानकारी आपको पसंद आई होंगी, तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों में शेयर कीजिए, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कीजिए ताकि शेयर बाजार से जुड़ी हर एक अपडेट आपको समय समय पर मिल सके। Thanks thanks for joining, बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।